Hello guys, a very warm welcome to Udi Patang classes. आज की वीडियो में हम डिस्कस करेंगे एक आरटीआई एप्लीकेशन के बारे में जो कि हमने फाइल किया है ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट में jca exam के रिगार्डिंग। जी हाँ, जैसा कि हम सब जानते हैं कि सुप्रीम कोर्ट का jca का प्रीलिम्स का एग्जाम हुआ था 26 से 27 सितंबर के बीच में, और उसमें कुछ कुछ क्वेरीज आ रही थी डिफरेंट डिफरेंट candidates की। उन्हीं क्वेश्चंस को कंसोलिडेट करके हमने एक आरटीआई एप्लीकेशन फाइल की है ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट में, जिसमें हमने पूछा है कि अब सबसे पहले हमने एक क्वेश्चन पूछा है कि how many applicants have actually appeared for the junior court assistant exam Supreme Court of India on the dates when prelim exam was held. जी हाँ, जैसा कि हम सब जानते हैं कि 1,73,000 प्लस लोगों ने jca का एग्जाम भरा था, बट एक्चुअली में एग्जाम सेंटर में कितने लोग अपीयर हुए थे या फिर कितने लोगों ने एक्चुअली में एग्जाम दिया है, उसके रिगार्डिंग मैंने ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट से आरटीआई के थ्रू इसका आंसर मांगने की कोशिश की है। अब नेक्स्ट मैंने पूछा है कि please provide the number of candidates belonging to each category who have actually attempted the prelims examination. मतलब क्या है, अब सपोज आपके 1,73,000 में से अराउंड एक्चुअली अपीयर हुए 1 लाख लोग, पर इसमें कितनी कैटेगरी लोगों में जनरल थे, कितने लोग ओबीसी थे, कितने लोग एससी थे और कितने एसटी थे। ये क्वेश्चन मैंने पूछा है सुप्रीम कोर्ट से कि एक हर एक कैटेगरी में कितने एप्लीकेंट्स अपीयर हुए थे। ये हो गए आपके दो क्वेश्चन। अब नेक्स्ट क्वेश्चन मेरा सबसे इंपॉर्टेंट था, जो अभी तक किसी को क्लियर कट आंसर नहीं पता, कि जैसे सुप्रीम कोर्ट ने नोटिफाई कर रखा है कि 210 वैकेंसीज हैं jca में, बट एक्चुअल में जनरल कैटेगरी में कितनी वैकेंसीज हैं, कितनी वैकेंसीज हैं ओबीसी कैटेगरी में, कितनी वैकेंसीज हैं एससी कैटेगरी में और कितनी वैकेंसीज हैं एसटी कैटेगरी में। ये क्वेश्चन मैंने ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट से पूछा है आरटीआई के थ्रू, जिसका जवाब अराउंड 10 से 15 दिन के अंदर आ जाएगा। जी हाँ, अराउंड 10 से 15 दिन के अंदर आपका आरटीआई का जवाब आ जाएगा। अब जैसे इससे पहले भी मैंने एक आरटीआई के थ्रू आपका एक आंसर निकलवाया था सुप्रीम कोर्ट से, जिसमें मैंने उनसे पूछा था कि, कि कैटेगरी वाइज, जैसे सबको पता है कि 1,75,000 लोगों ने अप्लाई किया था, तो इसमें जनरल कैटेगरी के कितने थे, ओबीसी कैटेगरी के कितने थे, इसका आंसर आया था सुप्रीम कोर्ट का कि 78,000, 47,000, 40,000। ये सब तो हो गया था हमारा उस वाले क्वेश्चन की कैटेगरी वाइज कितनी एप्लीकेशंस आई थी। बट इस बार हम मैंने थोड़ा डिफरेंट पूछा है, जिसमें पूछा है सुप्रीम कोर्ट से कि कितने एक्चुअल में लोगों ने अपीयर किया है कैटेगरी वाइज, तो उसका आंसर 10 से 15 दिन के अंदर आ जाएगा। और जैसे ही आरटीआई का आंसर आएगा मैं आपके लिए एक वीडियो लाऊंगा सबसे पहले। तो आरटीआई का आंसर देखने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को लाइक जरूर कीजिए, जिससे ज़्यादा से ज़्यादा लोग इस वीडियो को देख पाएँ। ये, ये था आज का वीडियो जिसमें हमने डिस्कस किया आरटीआई एप्लीकेशन के बारे में, जो कि हमने ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट में फाइल की है। अगर वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए jca के रिगार्डिंग छोटी-छोटी डिटेल्स सबसे पहले देखने के लिए। ये था आज का वीडियो, थैंक यू.